इंडियन जो स्केल्स हैं भारती शास्त्रिय संगीत के उन्हें वेस्टन में क्या बोलते हैं ये C-sharp, D-sharp, E-sharp ये क्या है और ये पहली सफेद, दूसरी सफेद ये क्या है तो स्केल्स के नाम जो हैं वो हिंदी में और इंग्लिश में यानि कि इंडियन म्यूजिक में ये तो ये स्केल्स के नाम है आईए उन पर हम चर्चा करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा स्केल्स क्या है तो पूरा वीडियो देखिए और जानिए का नाम उनका घर बैठे निशुल्क संगीत सेखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें रियाज एप एक बहतरीन मोबाइल अप्लिकेशन जिससे घर बैठे आप हिंदुस्तानी करनाटक और बॉलिवोट संगीत सीख सकते हैं तो कूपन कोड और लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा जिससे कि आपको बेनिफिट ये होगा कि SPW के कूपन कोड से 10% आपको डिसकाउंट मिलता है तो इसमें हर प्रकार का संगीत आपको देखने को मिलेगा तो डाउनलोड कीजिए ये अप्लिकेशन और घर बैठे सीखिए संगीत रियाज आप से लिने परगने दानिर गमनेजाएंगे शुक ये था मोहाबत में जलेंगे चुप चाप शौक ये था कि महाबत में जलेंगे चुप चाप रंज ये है कि तमाशा न दिखाया कोई शायर मुझे मालूम नहीं है अग्यात है मगर ये शेर मेरा बड़ा ही पसंदीदा है इसलिए मैंने सोचा आज इसको ऐसे ही गाद हूँ कि शौक ये था महबत में जलेंगे चुप चाप रंज ये रंज यानि किसी चीज़ का गिला करना होता है या मन मुटाब हो जाना जैसे रंजिश आपने वर्ड सुना होगा ना तो रंजिश मतलब इल विल तो शौक ये था महबत में जलेंगे चुप चाप रंज ये कि तमाशा न दिखाया कोई तो बहुत अच्छा शेयर इसलिए मैंने ऐसे ही एक धुन दे कर उसको गाने की एक कोशिश करी तो खेर आईए टॉपिक पर वापस आते हैं और हम जानते हैं कि क्या-क्या स्केल्स के नाम होते हैं और कौन-कौन से स्केल होते हैं, हम यह जानते हैं कि 12 स्केल होते हैं, याना हिंदी में, यानि भारती अशास्त्रे संगीत में आपने सुना होगा, पहली काली, दूसरी काली, तीसरी काली, चौथी काली, पांचवी काली, और पहली सफेद, दूसरी सफेद, तीसरी सफेद, च क्या होता है यह कहां होते हैं और यह कौन से स्केल है जैसे शार पांच वी काली है तो ऐसे ही हम जानेंगी कौन-कौन से शार्प और कौन-कौन से फ्लाट हैं और वो कौन-कौन सी कालिया है तो अगली फ्रेम आप देखेंगे कीबूर्ड की और उसमें आप देखेंगे कि कौन सा सूर कौन सा है ठीक है तो अपना यही साउंड उपर है तो यहां से आप अगर गिने यह आप पेर देखें तो दो तीन दो तीन ऐसे ही जाते हैं हर्मोनियम में तो यह सब तक हैं, यह समझ लीजी आप, कि यहां से लेकर यहां तक, अगर आप पहली काली जानते हैं, सारे गामा पदा नी, तो यह यहां तक सब तक होता है, पूरा नी तक, यहना हर स्केल का अपना अलग सब तक है, सासे नी इसका यह है, सासे नी इसका यह है, यहना इसी ग्यारा बारा ये बारा सुर हो गए पूरे है ना अब इन में से नीचे जितने हैं इस सारे सफेद है तो जाहिर बात पहला दूसरा तीसरा चोथा पांचवा सात्वा ये पहला दूसरा तीसरा चोथा पांचवा छथा सात्वा तो ये साथ सफेद हो गए तो ये हमारे सातो पेदी कहते हैं, लेकिन अगर आपको कोई कहता है, पहली सफेद लगाओ, मैं वहाँ से गाऊंगो, या वहाँ से बजाना है, तो वो नीचे नहीं, यहाँ होगा, क्योंकि यहाँ से सब तक आराम से clear हो जाता है, और उपर भी आप गा सकते हैं, नीचे भी आप गा सकते हैं, तो उमोमन यही sound जो है, यही octave जो है, उसका use होता है, यह जो एक सब तक यह है, एक यह सब तक है, एक उपर का सब तक है, तो यह mid octave है, तो mid octave ही use होता है, अब यहाँ से लेकर कम से कम यह समझ ली दे, चौथी सफेद तक, यह जो है, यह एक दो, तीन, चार, पांच है, यह आप यहां लगा सकते हैं और बाक्री 600 यहां से एक, दो, तीन, चार, पांच है वोईस के अनुसार यह male scales होते हैं, male singing के यह 6 scale है और यह 6 scale female singing के इसाब से हैं, वोईस के इसाब से हैं गाने को female भी पहली से गाते हैं, दूसरी से भी गाते हैं, विल्कुल गा सकते हैं अगर उमून, उमूमन, in general बता रहा हूँ मैं आपको ठीक है, अब इनके नाम देख लेते हैं, तो यह पहली सफेद है यह दूसरी सफेद, तीसरी, चौथी, पांचवी, छटी, साथवी पहली काली, दूसरी काली, तीसरी काली, चौथी काली, पांचवी काली अब यह क्योंकि पहली और दूसरी के बीच में हैं, तो इसे डेड़ भी कहा जाता है और ये दूसरी के बाद में है, तो इससे ढ़ाई भी बोला जाता है, तीन के बाद साड़े तीन, चार के बाद साड़े चार, पांच के बाद साड़े पांच, उमुमन यही इनके नाम है, कोई आपको सातवी सफेद नहीं बोलेगा, साड़े पांच ही बोलेगा, है ना, छट तो सेम ही है लेकिन सब तक यह वाला यूज आता है अब इंग्लिश में इनके नाम देख लें तो यहां से शुरू होता है यह है C फिर है D यह C scale अगर आपको कोई कहता है तो यह है C scale और D scale बोलता है तो यह D है यह E है यह F यह G यह A यह B जी तक तो alphabetical order है यह C, D, E, F, G लेकिन उसके बाद यह A, B आ जाता है दुबारा यहना A, B और यह C दुबारा C आ जाता है तो C, D, E, F, G और A और B यह scales है अब इनके बाद जो sharp हैं वो क्या है तो C के बाद आता है C sharp यह D के बाद आता है D sharp अब E के बाद कुछ नहीं है सीधा F है तो यह F और यह F sharp हो जाता है यह G, यह G sharp, यह A, यह A sharp और यह B है न तो पांच भी काली आपने देखा A SHARP है, छोथी काली G SHARP है, तीसरी काली F SHARP है, दूसरी काली D SHARP है, पहली काली C SHARP है, पहली सफेद C है, है न तो ये इनके नाम है, अब मैं फृर से एक बाढ़ दोहरा देता हूँ, ये C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B ये 12 सुर हमारे हो गए अब sharp को hash से दर्शाया जाता है आपने आगे कहीं देखा हो तो hash अगर आगे लगा है तो वो sharp है लिखा हुआ है ठीक है C sharp यानि पहली गाली है अब इनके जो flat अगर आप बोलें तो क्या होता है शार्फ जो सुर है वही sharp मतलब क्या तीखा यानि उससे थोड़ा आगे है तो C से आगे है तो ये C sharp है C से तीखा है उसी सुर को थोड़ा तीखा यानि उचा किया गया है तो C sharp हो गया लेकिन D से तो ये उतरा हुआ है नीचे है तो ये flat भी है तो ये D-flat अगर आपको कोई बोलता है तो भी वो C-sharp ही है लेकिन इन जनरल आपको इतना complicated कोई नहीं करेगा C-sharp ही बोला जाएगा तो जितने sharp हैं वही आपके flat भी है उनके आगे वाले सोर के यानि C के आगे तो ही ये C-sharp और D के पहले तो D-flat D के आगे है तो D-sharp लेकिन E-se पहले है तो ये E-flat है इसी तरह से ये C-D-E-F-G G है तो ये G-sharp है लेकिन G-flat ये है flat यानि उससे पहले वाला A, A-sharp ये G-sharp भी है और A-flat भी है ये B और ये B-flat भी है इसी तरह से इनके flat वाले नाम भी होते हैं ठीक है, तो ये अबलिक करके आप समझ सकते हैं, बगर इन जनरल आपको इतना कोई बोलेगा नहीं, तो ये इनके नाम हो गए, अब मेरे खैल से आप समझ गए होगे और याद कर लिया होगा आपने, तो देखते रहें ऐसी संगीत प्रवावर्ड की वीडियो को, और सब्सक्